नमस्कार दोस्तों, sports engineer में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है deepak bhalothiya और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं history of physical education and sports की जो थर्ड पार्ट है हमारा MCQs का, उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। दो पार्ट पहले आ चुके हैं, अगर आपने वो पार्ट नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो आप वहाँ से उनको देख सकते हो। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने पहले विभिन्न व्यायामों को वर्गीकृत किया? डिफरेंट एक्सरसाइज को क्लासिफाई करने की बात हो रही है, ये किसने किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरस्तु। देखिए, एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा टाइप की होती हैं और उनको क्लासीफाई करना पड़ता है, तो सबसे पहले ये क्लासीफाई किया था अरस्तु ने। सी राइट आंसर है हमारा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, Palaestra and Didascaloeum were famous in. इसके बारे में हम पिछले वीडियो में भी बात कर चुके हैं। तो पेलेस्ट्रा और डिडस्केलियम कहाँ पे प्रसिद्ध थे? एथेंस के अंदर। पेलेस्ट्रा को क्या बोलते हैं? रेसलिंग स्कूल, कुश्ती होती थी यहाँ पे पेलेस्ट्रा में। और डिडस्केलियम किसके लिए फेमस था? म्यूजिक के लिए, संगीत के लिए था डिडस्केलियम और कुश्ती के लिए था पेलेस्ट्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक प्रशिक्षण के सिद्धांतों को पहले वर्णित किया गया था। The principles of physical training were first described by. Principles की बात है शारीरिक प्रशिक्षण की। देखिए, फिजिकल ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इन इसके जो प्रिंसिपल थे, सबसे पहले उनको किसने कैटेगराइज किया था, किसने उनको समझाया था, डिस्क्राइब की बात करेंगे हम। तो इसका राइट आंसर है अरिस्टोटल। डी इसका सही उत्तर है। अरस्तु ने क्या किया था कि शारीरिक शिक्षा के जो सिद्धांत थे उनको सबसे पहले डिस्क्राइब किया था कि आपको शारीरिक शिक्षा में क्या करना चाहिए, क्या शारीरिक शिक्षा में आता है और क्या हम कौन सी चीज़ों का ध्यान रखते हैं शारीरिक शिक्षा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ओलंपिक में प्रति इवेंट कितने प्रविष्टियां की अनुमति है? How many entries per event are allowed in Olympics. एक देश की बात हो रही है कि एक देश एक इवेंट में कितनी अपनी एंट्री भेज सकता है, ये ओलंपिक के चार्टर में ये रूल बनाया गया है। तो सही आंसर है आप इसका तीन। एक इवेंट है, जैसे इवेंट की बात करते हैं, हंड्रेड मीटर की बात हो गई, जैसे एक इवेंट है तो हंड्रेड मीटर में जैसे इंडिया के बहुत सारे अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन इंडिया अपने वहाँ पे तीन ही प्लेयर भेज सकता है।
कितने प्लेयर भेज सकता है कोई भी देश? तीन प्लेयर भेज सकता है एक इवेंट में। ऐसे ही सभी में लागू होगा। हंड्रेड मीटर है, स्विमिंग है, रेसलिंग है, सभी जो इवेंट है इंडिविजुअल हो या फिर कोई भी इवेंट हो, डबल्स सिंगल्स, सब में तीन एंट्री एक देश भेज सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस वर्ष में अंतरिम ओलंपिक आयोजित किए गए थे? सबसे पहले तो इस वर्ड की बात करते हैं, अंतरिम क्या होता है? अंतरिम से देखिए सीधा सीधा मतलब ये है कि प्री डिसाइडेड जो कुछ भी है, सबसे प्री प्लानिंग है। जैसे कि 26 जनवरी हर साल आती है, ठीक है, 26 जनवरी को हम अपना गणतंत्र दिवस मनाते हैं। लेकिन किसी कारणवश ऐसे कहा गया कि अब की बार गणतंत्र दिवस इससे पहले मनाएंगे। इस तरीके का मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, इसको आप एग्जाम्पल के तरीके से आप याद कर सकते हो। तो जैसे कि प्री डिसाइडेड था कि 26 जन को हम मनाएंगे, लेकिन पहले मनाया गया, तो उसको हम इंटरिम बोल देते हैं, अंतरिम। जैसे कोई भी गवर्नमेंट जब उसका लास्ट बजट होता है तो इलेक्शन से पहले वो अपना अंतरिम बजट लेके आते हैं। बजट की टाइमिंग फरवरी का टाइम होता है, लेकिन अगर इलेक्शन बीच में आ रहे हैं तो वो अपना बजट पहले ही लेकर आ जाएंगे और उस बजट को क्या बोलते हैं, अंतरिम बजट। तो इसी तरीके से इस क्वेश्चन में भी यही है कि अंतरिम ओलंपिक आयोजित किए गए थे। तो अगर ये अंतरिम नहीं होता तो ओलंपिक का ड्यूरेशन क्या होता है, चार साल में एक बार, हर चार चार साल में ओलंपिक आयोजित किए जाते हैं। लेकिन अंतरिम का क्या मतलब है कि इनमें से कहीं बीच में ये ओलंपिक आयोजित किए गए थे। तो ऑप्शंस की तरफ देखते हैं। पहला ऑप्शन है अठारह सौ छियानवे, उन्नीस सौ छह, उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ सोलह। हमें पता है पहला ओलंपिक अठारह सौ छियानवे में हुआ था, ठीक है, ये ऑप्शन नहीं होगा। फिर बात करते हैं उन्नीस सौ छह, फिर है उन्नीस सौ आठ, उन्नीस सौ सोलह। तो अठारह सौ छियानवे में पहला हुआ, दूसरा हुआ उन्नीस सौ में, तीसरा ओलंपिक हुआ उन्नीस सौ चार में, चौथा हुआ उन्नीस सौ आठ में, तो उन्नीस सौ आठ भी सही है। फिर हुआ उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ सोलह में हो नहीं पाया। तो ऐसे करके उन्नीस सौ छह है वो हमारे चार के हिसाब किताब में नहीं आ रहा, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छह। ये ओलंपिक को शुरू हुए जब दस साल हो गए थे तो ये इंटरिम ओलंपिक इनका आयोजन किया गया था उन्नीस सौ छह में। और ये कहाँ आयोजन हुआ था इनका, एथेंस के अंदर, जहाँ पे शुरुआत हुई थी वहीं पे ये पहले अंतरिम ओलंपिक का आयोजन किया गया था। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि अंतरिम ओलंपिक क्या चीज़ होते हैं और ये कब आयोजित किए गए थे।
अगला क्वेश्चन हमारा है, mud bath was popular in, मिट्टी स्नान कहाँ पर लोकप्रिय था? मिट्टी का स्नान किया जाता है और ये बहुत ही अच्छी एक थेरेपी बताते हैं बॉडी के लिए कि हर एक इंसान को मिट्टी से स्नान करना चाहिए। पुराने टाइम में ये बहुत ही फेमस था। तो ये कौन से काल में, कौन से देश में ये सबसे ज़्यादा फेमस था? तो ये हमारा राइट आंसर है एथेंस। एथेंस के लोग मिट्टी से स्नान करते थे और ये वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोकप्रिय था, बहुत ज़्यादा पॉपुलर था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पहले आधुनिक ओलंपिक खेलों में कितने देशों ने भाग लिया? सबसे पहले तो ये देखते हैं पहले आधुनिक ओलंपिक खेल कब हुए, तो हमें पता है पहले आधुनिक ओलंपिक खेल हुए थे अठारह सौ छियानवे एथेंस के अंदर। और इसमें कितने देशों ने भाग लिया था? तो राइट आंसर हमारा है थर्टीन, तेरह देशों ने पार्टिसिपेट किया था पहले आधुनिक ओलंपिक खेलों में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। ओलंपिक में हॉकी मैच पहली बार एस्ट्रोटर्फ पर कब आयोजित किए गए थे? ओलंपिक का पता है हमें, हॉकी मैच का भी पता है, लेकिन ये एस्ट्रोटर्फ क्या चीज़ होती है? देखिए एस्ट्रोटर्फ एक तरह की घास होती है जो ग्राउंड पे प्लेस की जाती है, इस तरीके से, इस तरीके से इसको प्लेस किया जाता है। जैसे हम कोई दरी या चटाई बिछाते हैं तो इसको बिछा दिया जाता है और फिर इसमें पानी से इसको भर दिया जाता है और फिर उसके ऊपर हॉकी खेली जाती है। ऐसा कुछ एस्ट्रोटर्फ होता है। अभी इसको बैन करने की बात चल रही है पानी की बहुत ज़्यादा वेस्टेज की वजह से, तो ये एक अलग इशू है। लेकिन हम क्वेश्चन की तरफ आते हैं कि पहली बार ओलंपिक में एस्ट्रोटर्फ कब इस्तेमाल किया गया था? तो राइट आंसर है मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल सेवेंटी सिक्स, 1976 में जो ओलंपिक हुए थे मॉन्ट्रियल, वहाँ पे सबसे पहले एस्ट्रोटर्फ इस्तेमाल किया गया था हॉकी के अंदर। अगला क्वेश्चन हमारा है, ओलंपिक आदर्श वाक्य को किसने गढ़ा? Who coined the Olympic motto? Olympic motto second video में हम बहुत ही डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं, आप वो वीडियो ज़रूर देखिए। ओलंपिक मोटो आप ज़िंदगी में कभी नहीं भूलोगे अगर वो आप वीडियो अच्छे से देख लेते हो तो। तो ये ओलंपिक मोटो किसने दिया था? हेनरी डिडन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किस देश ने स्वर्ण युग के रूप में शारीरिक शिक्षा का अनुभव किया? Which country experienced physical education as a golden age? कौन, ये देश की बात हो रही है कि कौन से देश में Physical Education का गोल्डन एज था, स्वर्ण युग था, कि वहाँ पे Physical Education के बारे में बहुत ही अच्छा उस काल को कहा जाता है, उस टाइम को कहा जाता है। ऐसा कौन सा देश था? एंशिएंट ग्रीस। प्राचीन ग्रीस जो है उसमें स्वर्ण युग कहा गया है Physical Education में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप इसको ध्यान में रखिए। अगला क्वेश्चन हमारा है, स्पार्टन शिक्षा का उद्देश्य उत्पादन करना था। The aim of Spartan education was to produce.
स्पार्टन एजुकेशन की अगर बात करेंगे तो स्पार्टा में जो एजुकेशन दी जाती थी, शिक्षा दी जाती थी, तो वो किसके लिए दी जाती थी कि हम हमारे बच्चों को, हमारे युवाओं को क्या बनाएंगे? ऑप्शंस हैं इंटेलेक्चुअल्स, बुद्धिजीवी, बी ऑप्शन है गुड सिटीजन्स, अच्छे नागरिक, सी है वॉरियर्स, योद्धा, या फिर डी उपरोक्त सभी। तो स्पार्टन्स अपने बच्चों को, अपने युवाओं को क्या बनाना चाहते थे? वॉरियर्स। ये एम था वहाँ की स्पार्टन एजुकेशन का, वो योद्धा बनाते थे अपने बच्चों को। ये उनका मेन एम कह सकते हैं स्पार्टन एजुकेशन का। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इलियाड और ओडिसी द्वारा लिखित थे। Iliad and Odyssey were authored by. बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं जिनके बारे में हमें एंशिएंट ओलंपिक्स और एंशिएंट जो भी गेम्स हैं उनके बारे में बहुत अच्छी डिटेल्स मिलती हैं। तो ये दोनों जो ग्रंथ हैं ये किसने लिखे थे? होमर, प्लेटो, सुकरात, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा है होमर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बॉडी ब्यूटीफुल डैश का आदर्श था। Body beautiful was the ideal of. Body beautiful का मतलब हो गया आपको बॉडी को अच्छे से मेंटेन करना है, एक्सरसाइज करके, फिजिकल एक्टिविटी करके आपको बॉडी को बहुत अच्छा और सुंदर बनाना है। तो ये कहाँ का आइडियल था, किसको आद, कौन आदर्श मानते थे इसको? देश की बात हो रही है। ऑप्शंस हैं यूनानी, भारतीय, रोमन, मिस्र। राइट आंसर है ग्रीक्स, यूनानी। यूनानी लोग बॉडी ब्यूटीफुल जो था उसको आदर्श मानते थे कि हमारी बॉडी सुंदर होनी चाहिए, दिखने में सुंदर होनी चाहिए। इसके लिए वो फिजिकल एक्टिविटी करते थे और अपनी बॉडी को मेंटेन रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक के लिए एक मौलिक अधिकार है जिसमें शामिल है। Physical education is a fundamental right to every citizen is included in. Physical education is a fundamental right to every citizen, ये पूरा जो वाक्य है, जो सेंटेंस है, ये किसमें लिखा गया है? ठीक है, यहाँ पे इसकी बात हो रही है। तो पहला ऑप्शन है W H O charter, B है Snipes charter, C H R D ministry charter, या फिर D UNESCO charter. Right answer है यूनेस्को चार्टर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। यूनेस्को चार्टर में लिखा गया है कि शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक के लिए एक मौलिक अधिकार है, मतलब प्रत्येक नागरिक को शारीरिक शिक्षा मिलनी ही चाहिए, इसका फंडामेंटल राइट है ये। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक खेलों को बंद घोषित करता है? Who amongst the following declares the Olympic Games closed? जब ओलंपिक 16 दिन कंप्लीट हो जाते हैं तो उसको जो संपन्न होता है उसकी घोषणा कौन करता है, उसको डिक्लेयर कौन करता है कि आज ओलंपिक गेम्स बंद होते हैं इस वर्ष के? तो ये घोषणा करता है president of IOC. IOC International Olympic Committee के जो अध्यक्ष हैं वो ये डिक्लेयर करते हैं कि ओलंपिक गेम बंद हो चुके हैं। और अभी आईओसी का अध्यक्ष कौन है? थॉमस बक। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक रिंग के रंगों के सही संयोजन का प्रतिनिधित्व करता है? Which of the following represents the correct combination of colours of Olympic rings? Olympic rings के बारे में हम पिछली वीडियोस में विस्तार से जान चुके हैं, लेकिन ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है कि इनमें से ए, बी, सी या डी ये जो कॉम्बिनेशन आपको दे रखा है कलर्स का, इनमें से कौन सा कॉम्बिनेशन होता है ओलंपिक रिंग्स का। एक ये सीक्वेंस वाइज अरेंज की जाती हैं, तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा blue, yellow, black, green, red. ये आप देख सकते हैं, ये ब्लू है, फिर येलो है, फिर ब्लैक है, फिर ग्रीन और ये रेड। इसको याद करने का एक शॉर्ट तरीके से आप याद कर सकते हो, B Y B G R, इस तरीके से। इसको तीन चार बार बोलोगे तो आपको याद हो जाएगा, B Y B G R, B Y B G R. इस तरीके से आप शॉर्ट ट्रिक बना के इसको याद कर सकते हो। ये सीक्वेंस भी बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, तो आप इसको ध्यान में रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से किसके लिए ओलंपिक खेलों की मेजबानी प्रदान की जाती है? To which of the following is the host of Olympic Games awarded? Olympic Games की बात करते हैं कि ओलंप ये ओलंपिक्स गेम कहाँ हुए, वो कहाँ पर हुए, तो हमेशा हम किसकी बात करते हैं? ये देश को दी जाती है, ये सिटी को दी जाती है, ये डिस्ट्रिक्ट को देते हैं, या फिर ये राजधानी को देते हैं। तो इसका राइट आंसर है टू द सिटी. ओलंपिक जो गेम्स हैं उनकी मेज़बानी शहर को दे दी जाती है, एक शहर को उनकी मेज़बानी मिलती है, एक सिटी को मिलती है। जैसे आपने सुना होगा बीजिंग ओलंपिक, तो बीजिंग तो चाइना में है, हमने इसको चाइना ओलंपिक क्यों नहीं कहा? क्योंकि बीजिंग जो शहर है उसको इसकी मेज़बानी दी गई थी। लंदन ओलंपिक्स, टोक्यो ओलंपिक्स, कहीं भी आप देश का नाम नहीं सुनेंगे। रियो ओलंपिक्स, इन सभी में सिटीज़ का नाम है, कहीं पर भी देश की बात नहीं करते। हाँ, ये बात जरूर करते हैं लंदन ओलंपिक्स कहाँ पे हुए, इंग्लैंड में, या फिर लंदन कहाँ पर है, बीजिंग कहाँ पर है, ये सब बातें बात की हैं। लेकिन जब होस्टिंग की बात होती है तो सिटी को ही इसकी आयोजन की अनुमति दी जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पार्टा के खेल मैदान को कहा जाता था, sports ground in Sparta were called. तो राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा, प्लेटनिस्टस ये कहा जाता था स्पार्टा में जो स्पोर्ट्स ग्राउंड थे उनको। थोड़ा टिपिकल वर्ड है लेकिन आपको याद करना ही पड़ेगा। आप अगर ऑप्शंस में देखेंगे एक दो बार अगर आप इसको पढ़ लेते हो तो आराम से आप इसको सही कर सकते हो। अगला क्वेश्चन हमारा है, रोम में लड़कों को प्रशिक्षण दिया जाता था। In Rome training was given to boys. उनके पिता द्वारा, उनकी माताओं द्वारा, उनके शिक्षकों द्वारा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका राइट आंसर है उनके पिता द्वारा, बाय their fathers. रोम जो देश था, एंशिएंट रोम, पुराने टाइम में बच्चों को जो ट्रेनिंग मिलती थी, लड़कों को स्पेशली, तो लड़कों को ट्रेनिंग कौन देते थे? उनके फादर ही देते थे, उनके पिता देते थे। कहीं भी स्कूल या फिर कहीं अलग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में उनको नहीं भेजा जाता था, उनके पिता ही उनको ट्रेनिंग देते थे। चलिए आज के लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। प्राचीन समय में तक्षशिला किस लिए प्रसिद्ध था? Who what was Takshashila in ancient times famous for? Takshashila के बारे में आपको बताना है कि तक्षशिला पुराने समय में कहाँ स्थित थी। ये आपके लिए आज का क्वेश्चन रहेगा। इंडिया में थी, लेकिन आपको पर्टिकुलर जगह के बारे में बताना है। तो ये किस लिए फेमस थी? शाम की लड़ाई, घुड़सवारी, तीरंदाजी प्रशिक्षण या फिर रथ दौड़। तो राइट आंसर है आर्चरी ट्रेनिंग। तक्षशिला पुराने समय में आर्चरी ट्रेनिंग के लिए बहुत ज़्यादा फेमस थी। तीरंदाजी प्रशिक्षण यहाँ पे सबसे अच्छा दिया जाता था। बहुत दूर दूर देशों से यहाँ पे एथलीट्स और प्लेयर्स यहाँ पे सीखने के लिए आते थे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। इस ये जो सीरीज है हमारी history of physical education and sports, इसके बहुत सारे वीडियोस अभी और आने वाले हैं और ऐसे ही हर एक physical education एंड स्पोर्ट्स के टॉपिक पे हम प्रॉपर सीरीज बना के इसके जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आए हैं उनको पूरी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए। आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।